नमस्कार, मेरा नाम रविकांत चौरसिया है और आप देख रहे हैं BOLTA KHAGARIYA। छात्र संगठन आइसा खगड़िया के द्वारा सरकार से विभिन्न मांगों को लेकर 12 घंटे का रखा गया उपवास। आपको बता दें, संगठन की मुख्य मांग में से बिहार सरकार से उन्होंने की बाहर फंसे बिहारी छात्रों को वापस लाने एवं प्राइवेट व कॉलेज के छात्रों का फीस माफ करने, साथ ही लॉज में रह रहे छात्रों का किराया माफ करने व उनके राशन पानी की समुचित व्यवस्था जैसी मांगे शामिल है इन लोगों की मांगों में। साथ ही मजदूरों को तीन महीने का राशन व दस हजार रुपये आर्थिक मदद देने की मांग की है। और उन्होंने क्या कुछ कहा है, आइसा के लीडर हैं जो, आप सुनिए।
हम लोग का जो ये अनशन चल रहा है, ये दो तीन मुद्दा मूल रूप से है। वो पहला मुद्दा ये है कि जो बच्चे बिहार से बाहर पढ़ते हैं उनको बिहार के अंतर्गत लाने की व्यवस्था किया जाए और उससे ज़्यादा जो एक कठिन परिस्थिति में जो गुजर रहे हैं वो मज़दूर जो यहाँ से बाहर कमाने के लिए गए थे और वहाँ पर उनको किसी तरह का राशन नहीं दिया जा रहा है, भोजन भी नहीं मिल रहा है और मिलता भी है तो एक आध समय मुश्किल से मिलता है, वह भी नहीं मिलता है। और बिहार के मज़दूर जो बाहर में हैं, बिहार में लोग जितना कोरोना से नहीं मरेंगे उससे ज़्यादा मज़दूर भोजन के अभाव में इस स्टेट से बाहर मर जाएंगे। इसीलिए हमारा यह अनशन है, इसलिए कि उन तमाम मज़दूरों को लाया जाए और उनके गांव को में पहुंचा दिया जाए और उनके अपने गांव में ही जो है आइसोलेशन में रखा जाए, जिससे कि कोरोना जांच भी हो जाएगा और वो अपने घर पर आकर के कम से कम जो है भूख तो नहीं मरेंगे, इसकी गारंटी हो जाए। C P I M L Marxist liberation है ना का पार्टी वर्कर हूँ।
आप यूपी के अंदर देखे हैं कि योगी सरकार ने जो एक हज़ार बस भेज करके लॉकडाउन का उल्लंघन किया, जिसके कारण से देश भर में लॉकडाउन टूटा और माथे किसके मरा गया और झूठा आरोप लगा दिया गया मुसलमानों के ऊपर, आरोप लगा दिया सब्जी वालों के ऊपर, आरोप लगाया गया लॉकडाउन उल्लंघन करने का और देश में कोरोना फैलाने का फल वालों के ऊपर। लेकिन आप एक हज़ार जो बस भेजा गया था आनंद विहार यूपी बॉर्डर के, के लाने के लिए, उसमें पूरी तरह से लॉकडाउन टूटा है। दूसरी, आप देखे हैं यूपी के राजस्थान कोटा से अमीर बच्चों को लाया जा रहा है, लेकिन बिहार के जो तमाम मजदूर है कर्नाटका में फंसे हुए हैं, केरल में फंसे हुए हैं, दिल्ली में फंसे हुए हैं, महाराष्ट्र में फंसे हुए हैं, उसी राजस्थान में फंसे हुए हैं, लेकिन वहाँ से बिहार के मजदूरों को लाने का कोई व्यवस्था नहीं है। हमारा मुख्य मांग है कि तब बिहार के तमाम मजदूरों को तीन महीने का राशन दिया जाए और दस हज़ार रुपया प्रति मंथ लॉकडाउन के दौरान उनको सहायता राशि मुआवजा उपलब्ध कराया जाए।
सोना एवं चांदियों का हॉलमार्क जेवर का शोरूम, पता न्यू गोपाल ज्वेलर्स, थाना रोड, खगड़िया।